हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are fine. So मैं हाजिर हूँ आपके class eighth lesson one another chance की एक्सरसाइज का सॉल्यूशन लेकर। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम इसकी एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं, ठीक है। सो, आपकी एक्सरसाइज में जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है? लिसन एंड रिपीट, सुनो और दोहराओ, ठीक है। तो मैं बोलती जाऊंगी, आप दोहराते जाना, ठीक है। Beginning, winning, forgiving, start, heart, part, better, later, fatter, deep, keep, beep, ठीक है। अब है आपका वर्ड पावर। तो आपको इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, read the poem and write the antonyms of the following word. तो पहला जो एग्जाम्पल आपको दिया गया है, जैसे गुड का बैड, ऐसे ही सक्सेस का फेलुअर, स्टेल का फ्रेश, होप का डिस्पेयर, एंड का स्टार्ट एंड शैलो का डीप, ठीक है। ये उल्टे वर्ड हैं, अपोजिट वर्ड कहलाते हैं, विलोम शब्द जिनको हम हिंदी में कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, fill in the blanks with appropriate vowels, ठीक है। तो इसमें आपको, अ, ब्लैंक्स को फिल करना है। तो इसमें ऑफन है, ई है, इसमें ई नहीं लिखा था, बोल्ट में ओ, विश में आई, फॉरगिव में आई और मिस्टेक में भी आई। और ये आपको पता है कि वॉल्स कितने होते हैं, पांच होते हैं, ए ई आई ओ You, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, find words that rhyme with the following. आपको राइमिंग वर्ड फाइंड करना है, जो नीचे स्टार्स में जो वर्ड दिए गए हैं ना, उनके राइमिंग वर्ड फाइंड करना है। तो राइमिंग वर्ड मीन्स क्या होता है, एक से ध्वनि वाले शब्द या समान ध्वनि वाले शब्दों को हम राइमिंग वर्ड कहते हैं, ठीक है। तो साइन का फाइन, थ्रो का ग्रो, स्टार्ट का पार्ट और बिगनिंग का फॉरगिविंग, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें हमें क्या करना है, कॉम्प्रीहेंशन। तो कॉम्प्रीहेंशन क्वेश्चन जो है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, मैंने पहले से ही इसकी वीडियो अपलोड कर दी है, तो आप बहुत अच्छे से इन्हें लर्न कर सकते हैं। तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा तो आपको वहाँ पर क्लास एट्थ की एक्सरसाइज सॉल्यूशन की प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ पर आपको क्वेश्चंस के आंसर की वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैच द फॉलोइंग, तो आपको मैच इट करनी है इसमें। तो इसमें आप जैसे देख रहे हैं नंबरिंग आपको लिखनी होगी तो आप नंबरिंग भी लिख सकते हैं, और यदि आपको ऐसी मैच इट करनी है तो आप मैच इट भी कर सकते हैं। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या करना है, लेट्स डू इट, हमें चलो हम करते हैं। ठीक है, a number has given to each letter of the alphabet in the table below. आपको नीचे जो टेबल दी गई है उसमें अल्फ़ाबेट लिखे गए हैं ए टू जेड और उसमें नंबरिंग की गई है। ठीक है, तो read the table and decode the message, आपको इस टेबल को पढ़ना है और जो नीचे मैसेज दिया गया है आपको, जो नंबरिंग दी गई है उसमें हमें अल्फ़ाबेट लिखनी है। ठीक है, सो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या आएगा। Never give up in despair and hope of starting new. आपको जो नंबरिंग दी गई है ना, नंबरिंग के अकॉर्डिंग हमें अल्फ़ाबेट लिखना, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है, तो आप इसे लिख सकते हैं। ठीक है, सो आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर की एक्सरसाइज के साथ। Thanks for watching.